आप सब को मेरा नमस्कार और मुझे याद है कि 15 फरवरी दो हजार चौबीस को जब इस देश के उच्चतम नयायाले ने The Highest Court of India Supreme Court ने ये जज्जमेंट दिया था कि इलेक्टोरल बैंड बैंड किये जाएंगे तो इसका हम सब लोगों ने स्वागत किया था क्योंकि राजनीती में जो शुचिता चाहिए उसकी और ये एक बड़ा कदम था मुझे याद है इसी प्लाटफॉर्म से मेरे सहयोगियों ने और मेरे नेताओं ने आपको अड्रेस किया था हमने इसका स्वागत किया था इसका स्वागत इसलिए किया गया था क्योंकि चुनावी चंदा जो होता है वो कैसे आ रहा है उसको कौन दे रहा है किस लिए दिया जा रहा है क्या मोटिव है ये लोकतंत्र में जनता को जानना बड़ा जरूरी है और ये वाकई में एक एतिहासिक निरने था 2017 से ये जो और्गनाईज लूट मची थी इसका अंत सुप्रीम कोट ने 15 फरवरी 2024 को किया था उसके साथ साथ सुप्रीम कोट ने इस देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को ये भी निर्देश दिया था ये भी आदेश दिया था कि 6 मार्च तक इलेक्टोरल बॉंड के डोनर की सूची सारवजनिक की जाए और चुनाव आयोग के साथ साजह की जाए करीब 21 दिन का वक्त मिला था जैसा कि मैंने कहा पूंजी पतियों की बढ़ती हुई हिस्सेदारी उनका बढ़ता हुआ प्रभाव नीती निर्माण कुछी लोगों के लिए होना यह सारा कच्चा चिट्था जो था वो खुल जाता अगर लोगों का नाम सारवजनिक हो जाता लेकिन बड़े हैरत अंगेज तरीके से जो एक्सपेक्टेड था इसकी हम उम्मीद कर रहे थे कि SBI सुप्रीम कोट के सामने यह कहेगा और SBI ने यह कर दिखाया SBI ने सुप्रीम कोट से कहा है कि यह डेटा देने में SBI असमर्थ है और उसको 30 जून 2024 तक का वक्त चाहिए मतलब टोटल पाँच महीने का वक्त इस देश के सबसे बड़े बैंक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को चाहिए और हास्यास्पत बात यह है कि डेटा देना है 22,217 इलेक्टोरल बॉंड का यह कितनी बड़ी विडंबना है कि 22,217 इलेक्टोरल बॉंड का जो डेटा डिजिटल इंडिया में और पूरी तरह से computer इक्रत पूरी तरह से computerized SBI को एक click of a button पर ये data मिल जाना चाहिए इसके लिए SBI को 5 महिने चाहिए वो SBI जिसके पास 48 करोड बैंक अकाउंट है वो SBI जिसकी 23,000 के करीब branches है वो SBI जो 6,000 ATM चलाता है पूरे देश में उसको 22,217 electoral bond किसने दिये उसका विवरर देने के लिए 5 महिने चाहिए यहाँ पर ये बताना जरूरी है कि भारतिय जनता पार्टी शुरू से असहज थी 2017 में जब ये स्कीम आई और पिछले वित्य वर्ष के अंत तक 31 मार्च 2023 तक करीब 12,000 करोड रुपे electoral bond के माध्यम से political parties को मिले जिसमें दो तिहाई अकेले भारतिय जनता पार्टी को मिले करीब 65,000 करोड रुपे भारतिय जनता पार्टी को मिले और करीब 9% अबाउट 1000 करोड रुपे से थोड़ा जादा Congress को मिले तो भारतिय जनता पार्टी चिंतित थी चिंतित इसलिये थी क्योंकि अगर लोगों का नाम सारविजनिक हो गया तो पता चल जाएगा कि कौन सा मित्र कितना दे रहा था क्यों दे रहा था यहाँ पर आपको एक और रिपोर्ट का की याद दिलानी जरूरी है एक रिपोर्ट आई थी न्यूज लॉंडरी और न्यूज मिनिट ने करी थी उन्होंने कहा था 30 ऐसी कंपनियों का नाम सामने आया है जिन्होंने 335 करोड 2018 से 2023 के बीच में भारतिये जनता पार्टी को दिये इनके खिलाफ कारवाई हुई थी चाहे वो income tax हो CBI हो या ED हो इसमें से 23 कंपनिया ऐसी थी जिन्होंने कभी इसके पहले चंदा नहीं दिया था तो क्या ये quid pro को था क्या नाम आने से पता चल जाएगा कौन चंदा दे रहा था क्या नाम आने से पता चल जाएगा किस समय चंदा दिया गया क्या ये भांडा फूट जाएगा कि चंदा लेकर कौन सी नीती बनाई गई क्या ये सच सामने आ जाएगा कि चंदा लेकर किसके खिलाफ जाच बंद करी गई क्या ये सच सामने आ जाएगा कि चंदा लेकर चन्दा ना देने पर किसके खिलाफ जाज खोली गई चन्दा लेकर बंद कर दी गई तो चन्दा का भांडा फोड़ हो जाता इसलिए SBI का कहना है कि हमें 2024 30 जून तक का वक्त चाहिए चुनाओ निपट जाएगा चुनाओ के पहले आ गया तो जो हम कह रहे हैं सूट बूट की सरकार जो हम कहते हैं मित्रों की सरकार जो हम कहते हैं कि कुछ ही लोगों के लिए नीती निर्माण होता है वो दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन जन्दा को इतना मूर्ख क्यों समझा जाता है जब जब सच दबाने का प्रयास होगा तो जनता पूरा सच समझती है जनता जानती है कि अगर आपके खाते अगर आपके ख़जाने एक दो व्यक्ति पैसों से भर रहे है तो ये सरकार और इस देश का प्रधान मंत्री उन्हीं लोगों की गुलामी करते हैं उन्हीं लोगों के लिए नीतिया बनाते हैं हमारे इस मंच से कुछ सवाल है और सवाल बड़े सपश्ट है और बड़े कम हैं पहला सवाल हमारा ये है कि इस देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक पूरी तरह से कंप्यूटराइज बैंक SBI को 22,217 इलेक्टोरल बॉर्ण देने के लिए पाँच महिने का समय क्यूं चाहिए ये तो एक click of a button पर होना चाहिए हमारा दूसरा सवाल ये है कि SBI को एका एक जब अवरी जिस दिन देना था उसके 24 घंटे पहले SBI क्यों जागा क्या SBI को 25 दिन का टाइम लग गया ये सोचने में कि उनको कितना वक्त लगेगा और ये एक बड़ा सवाल है एक और सवाल है और इसका मैंने उलेक भी किया कि 48 करोड अकाउंट, 6,000 करीब ATM, 23,000 करीब ब्रांचेज होने वाले SBI को 22,000 महज अकाउंट के लिए 5 महिने चाहिए ये कितना हास्यासपद है, SBI पर प्रेशर कौन बना रहा है, इस आर्थिक अन्यमित्ता को, इस काले धन के गोरक धन्दे को कौन पन अपने दे रहा था क्यों SBI पर दबाओ बनाया जा रहा है, ऐसा क्या हो जाएगा अगर चुनाओं के पहले ये नाम सामने आ गए और सवाल ये उठता है कि क्या लोगों को लोकतंत्र में ये जानने का हक नहीं है, कि कौन किस पार्टी को कितना और कब चंदा दे रहा है, जिससे वो देख समझ कर वोटिंग के पहले अपना मन बना सके ये पूरा गोरक धंदा है, अलायंस अब SBI के साथ की गई है, हम लोग शुरू से कह रहे हैं कि भारतिय जनता पार्टी इस देश के हर संसाधन, हर संस्थान, हर संस्था पे कबजा करना चाहती है, पहले CBI, ED और Income Tax बने नए फ्रंटल, अब लगता है SBI बन गया है, और सम जरूरी है, कि कितना भी शड्यंत्र SBI और सरकार मिलकर रच ले, मोदी जी ने किस से कब कितना पैसा लिया, और उसके एवज में जाच बिठाई, या जाच बंद करी, उसके एवज में कौन सी नीती बनाई, इसका फैसला जनता करेगी, क्योंकि जनता सब देखती और सब सम I will very briefly make a statement in English on this particular matter, it's of grave national importance, 24 hours before the SBI was supposed to make names public of who the electoral bond donors were, according to the Supreme Court order of 15th February 2024, not unexpectedly but in a very shocking and brazen way, the SBI has approached the Supreme Court and has sought time until the 30th of June 2024, to make these names public, why does the SBI need so much time, SBI is not just India's largest lender, it is a fully computerized bank, it operates 48 crore bank accounts, it operates 66,000 ATMs, nearly 23,000 branches all over the country and beyond India and this SBI needs 5 months to be able to gather data for just 22,217. Electoral bonds, why is the BJP so scared of these names coming out, it's important to remind you of two figures here, between 2017 and 2023 from the onset of the electoral bonds till the end of fiscal year 2023 last year, about 12,000 crore rupees was collected by political parties through electoral bonds, it wasn't shocking, but two thirds of that went to the BJP, nearly 6,500 crore rupees, the Congress got a measly 9%, it is also important to remind you here that after the Supreme Court order, a very shocking report from News Minute and News Laundry made it public, and this is only ice, you know the tip of the iceberg, that 30 companies contributed to about 335 crore rupees and there were raids on these companies between 2018 and 2023 through various agencies like the CBI, ED and income tax. 23 of these companies had never donated to a political party before, the quid pro quo is for all to see, so why is the BJP so scared, what is going to change if names become public, let the names become public, do people in this democracy not have a right to know that who is donating to which political party and how much and at what time, and is there a quid pro quo, is policy formation happening on the basis of donations being received, are agencies acting at the behest of these donations, are agencies coaxing companies to donate to the BJP, are probes happening and probes closing on the basis of donations that are coming in, and these are very simple questions that must be raised in any democracy, what is it that the SBI needs these 5 months for, and SBI woke up after 20-25 days to realize it needs additional time. There is a clear attempt by the SBI and the government of India, at the behest of Prime Minister Modi and the BJP, to conceal the names of donors through electoral bonds, but the people of this country can see through these sinister plots, and they see that every effort is being made to conceal the names of these donors, and it's for everybody to see, I don't think there's rocket science to it, I don't think there's a maze that nobody can solve, everybody can see, they can just connect the dots, and the dots when connected present a very worrisome picture for our democracy, and that picture reveals how there is absolute quid pro quo as far as electoral bonds was concerned, this was a completely legalized loot that Supreme Court put an end to, and may I dare say, by doing what the SPI is attempting to do, along with the BJP and along with the government of India, it is playing into the hands of a political party, not just ruining its own reputation, but also is in contempt of what the Supreme Court order stands for, and that is absolute transparency as far as electoral donations are concerned. आपके सवालों का स्वागत है, पहले अगर आप इस पर सवाल लेंगे, तो आपकी बड़ी क्रिपा होगी है. I also wanted to make a very brief statement, I can make it right now, or I can make it after your questions, which is on Google Ads. A very worrisome report has appeared. आप आजकल कुछ स्वीनों से अगर किसी भी साइट पर चले जाएए, इंटरनेट की कोई भी चीज़ देखिए, वहाँ पर दाच चियारे हुए, हस्ते, मिस्कुराते, आत्ममुग्ध हमारे देश के प्रदान मंतरी, हर पोर्टल पर, हर साइट पर, हर वेब साइट पर नजर आते थे, क्योंकि बीजेपी खुब धड़ा-धड़ा पैसा इतना है, इलेक्टोरल बॉन से छुपाया जा रहा है, पानी की तरह बह रहा था वो पैसा, पचास परसेंट गूगल का जो वीडियो आड्स है, वो बैन हो गए है, गूगल का अपना नियम है कि अगर तीन से जादा उलंगन होता है, तो अकाउंट सस्पेंट कर दिया जाता है, लगातार उलंगन हुआ है, हम जानना चाहते हैं कि उलंगन क्या था, हम जानना चाहते हैं उस एड में क्या गलत था, वो सब हटा दिया गया है, तो मेरा अपना मानना है कि जो social media platforms हैं, मेरा अपना मानना है जो digital media platforms हैं, Google जैसे, पारदरशिता रखते हुए, वो जरूर बताएं कि भारतिय जनता पाटी ने क्या किया और अपने ही नियम कानून का को माने और उसका उलंगन ना करें, ये एक विड आती हैं, तमाम volunteers और बड़े लोग जो बोलते हैं, तो पर Twitter और Facebook बैन लगाता है, पोस्ट को रिस्टिक्ट करता है, और एक दूसरी तरफ भारतिय जनता पाटी लगातार उलंगन करती रहती है, अब यहां पर सामने आ रहा है कि Google Ads में उलंगन हुआ है, और उनके आड चलत करते हैं. I have said it in so many words, I am not going to get into the ambit of what the highest court in this land will do, but once the Supreme Court says that these electoral bonds should be banned, once these electoral bonds are unconstitutional, everything that comes with it should be exposed. the Supreme Court had given a very strict directive and in no uncertain terms had asked the SBI to make these names public are you telling me that the State Bank of India does not have the resources to put out the names of 22,217 electoral bond donors is this a joke you operate 48 crore bank accounts all over the country you have 66,000 ATMs you manage 23,000 branches the workforce is the largest for any lender anywhere in the world and SBI can't put together 22,000 names I mean does that not ring an alarm bell I do believe that in the interest of the Supreme Court order which we have all hailed which stands for transparency I do believe that the SBI should be told to make these names public and I do hope that they will not be getting any relief otherwise they will have an impact So the Supreme Court said that you do not have any relief the SBI said that they should have a long time that they should have a long time that they should have a long time that they should have 5 months we have all this work done here we have all the work done here हुई है जो चंदे की चोरी हुई है चंदे के बेसिस पर जो सरकार ही चली है उसकी बात है अब उसके बाद मुझे ऐसा लगता है सुप्रीम कोड़ सcéर्वी अगयां भी लेगा इसमाटर का मुझे ऐसा लगता है अग। सरकार में लेश मात्र भी मर्यादा और शर्म थोड़ी सी बाकी रहेगी तो SBI क्योंकि SBI का सबसे बड़ा शेर होल्डर गवर्मेंट ओफ इंडिया है वित्मंत्राले को SBI रिपोर्ट करता है तो मुझे ऐसा लगता है कि सरकार कुछ करेगी अगर हम ही सब कुछ कर देंगे तो सरकार दस साल से जुझना बजा ही रही है अभी भी जुझना बजाने दें सरकार को SBI पर और इस चंदा चोरी पर अगर आपका कोई और सवाल हो आपका कोई और सवाल हो we are not scared of it let it be public we have said it from day one let it be public let it be known the reality is that you were masked two-thirds of that amount so you should be the last person telling we are absolutely fine we work with transparency you seized our accounts you took money illegally from us you did all of that through income tax we give a damn and that's because the people of this country realize what you're doing with India's main opposition we are absolutely fine with it we are not the ones hiding behind SBI and hiding behind one scripture and hiding behind the other we are saying make it public in the interest of transparency so that counter narrative falls flat on its face I hope प्रश्तिशत असेहमत हूं Mein इस मंच से ऐसे वक्तविका पूरी तरह से निंदा करती हूं मुझे रखता है राम हम सब के हैं राम हम सब में हैं मेरा तो अपना मानना है कि जिस नाम को इमाम हिंद कहा गया वो संप्रदायों से धर्म से जाति से उपर है राम क्या है राम जीवन जीने का एक आदर्श है राम मर्यादा है राम नेतिकता है राम प्रेम है जिसकी बात हम क करती हूं यह उनका अपना वक्त अभे हो सकता है मैं इसका कोई समर्थर नहीं करती हूं पूरी तरह से निंदा करती हूं और मुझे ऐसा लगता है कि लोगों को सयमित होके बात करनी चाहिए मुझे नहीं लगता जटका है उनका कारण क्या था चोड़ने का मुझे नहीं पता मुझे ऐसा लगता है बिल्कुल जटका नहीं है अगर आप और यह मैंने पहले भी इस मंच से कहा है और थोड़ा मुझे लगता है मगरूर जैसी लगतियों में यह कहते हुए लेकिन अगर आप कॉंग्रेस को छोड़कर रातो रात भाजपा में शामिल हो सकते हैं और उनका जंडा उठा कर चल सकते हैं आपने जिंदगी भर कॉंग्रेस की राजनीती की हो आपने जिंदगी भर ऐसी ताकतों का सामना किया हो उनका उनकी खिलाफत करी हो कैसे ये लोग ऐसा कर लेते हैं मुझे नहीं पता ये भी एक fine art है मुझे ऐसा लगता है कि बहुत लोगों का जिनका टिकेट नहीं होगा या जो भी वो ऐसा करेंगे ऐसा करने में मुझे लगता है सबसे बड़ा जवाब देही आपकी ना Congress को है ना Congress अध्यक्ष को है ना कारेकरता को है सबसे बड़ी जवाब देही तो अपने अंतरमन को है अपनी अंतरात्मा को है अगर वो इस काले कारनामों की आपको गवाही देती है तो ऐसा बिलकुल कीजियो आप आज नहीं कल चले जाएए क्योंकि यह लड़ाई बड़ी मुश्किल है, यह लड़ाई बहुत लंबी है और यह लड़ाई पूरी ताकत से लड़नी पड़ेगी, अगर जरा सा भी संशय है तो कॉंग्रेस के सिपाही आप नहीं बन सकते हैं, इस दौर में, जी. मुझे इस बच्चों के आड्स को लेकर की जानकारी नहीं है, तो मैं उस पर टिपड़ी नहीं करूंगी, जो मैंने टिपड़ी की वो इस बार में की, कि पिछले महीने गूगल के 50% आड्स, गूगल वीडियो आड्स जो भाजपा के चल रहे थे, वो गूगल के ही अपने नियमों का उलंगन करते हुए पाए गये, और गूगल का नियम ये कहता है कि अगर उनके आड का उलंगन होगा, तीन से जादा बार 90 दिनों में, तो व में भारतिये जनता पाटी का आड अकाउंट सस्पेंट क्यों नहीं किया जा रहा है, ये सवाल हम उठा रहे है, जी, माम, प्रो पाकिस्तान स्लोगन को लेकर जिस तरीके से बीजेपी लगातार ये मुद्दा उठा रही है, उस पर इंवेस्टिगेशन भी जा रही है, ती तो माइंसेट है, वो दिखाता है कि किस तरह से प्रो पाकिस्तान स्लोगन गाने वाले जो लोग है, वो ये एक हिस्सा है, आप एक महिला है, मैं भी एक महिला हूँ, कुछ बातें मंच से करना नहीं चाहा रही थी, लेकिन कॉंग्रेस का असली चाल चरितर और चहरा पूछ ऐसे ऐसे शिरोमणी दर शिरोमणी आपकी पार्टी में शामिल हैं कि आपका आप उनको टिकट देते हैं उनके काले कारणावे और सारी करतूते बाहर आती हैं उनको हाथ जोड़ के मना करना पड़ता है प्रभू हम चुनाओ नहीं लड़ेंगे यह आपही की पार्टी के संस अंपने चाल जट्रेटरो चाहरा पूरी तरे से जनता देख रही है chosen तो मेरा मूँ अपने चाल जट्रेट्रों चेहरे पि ना खुल वाये तो अच्छा रहेगा जी स्थिति लंगा से उन्होंने कहा कि नेशन हम परस्ट है और बाकियों के लिए family first है मोदी का परिवार तमाम बायोज जो है change किये है BJP के नेताओं ने मैं आप लोगों के माध्यम से एक सवाल पूछना चाह रही थी परिवार बड़ा प्रिये होता है इस देश के चुने हुए प्रधान मंतरी उनके लोग उनके मंतरी उनके संसद उनके बद्द्दमाग, बेलगाम, प्रवक्ता काफी सारी जन्ता जब ये कहती है मेरा परिवार तो क्या मोदी जी 140 करोड जन्ता को अपना परिवार नहीं मानते हैं मैं तो इस मंच سے पूछना चाहती हूँ क्या मोदी जी मणीपुर को अपना परिवार नहीं मानते हैं नौ महीने से जलते हुए छोड़ दिया है क्या मोदी जी केरल जिसको कभी कभी सोमालिया वो कह देते हैं उसको अपना परिवार नहीं मानते हैं मैं तीन नाम आपके सामने लेती हूँ चार ले देती हूँ चाहिए वर्शा थी एक लड़की पुलीस परिक्षा दी उसने उत्तर प्रदेश में पुलीस परिक्षा का पेपर लीक हुआ परिक्षा रद दो गई वर्शा ने आत्मत्या कर ली वो आपका परिवार है की नहीं है रमेश बिंद मजदूर थे मजदूरी करते थे काम नहीं मिल रहा था करजे का बोज़ चड़ गया आत्मत्या कर ली वो आपका परिवार है की नहीं है आगरा का एक लड़का था तरुन नौकरी चली गई करजे के बोज के तले दब गया उसने फासी से लटक कर आत्मत्या कर ली साथ ही उसकी बेटे और पतनी का शव पाया गया वो आपका परिवार था की नहीं था बिर्जेश पाल अभी एक लड़का यूपी का उसने अपनी सारी डिग्रियां जला दी और कहा इन डिग्रियों का फाइदा किया जब इनसे नौकरी नहीं मिलती है और उसके बाद फंदा से लटक गए वो आपका परिवार है की नहीं है वो आपका परिवार नहीं है क्योंकि आपका असली परिवार अडानी से शुरू होकर अडानी से ही समाप्त होता है और अगर थोड़ा और मौका मिल जाए तो उसमें नीरव मोदी और विजय मालिया और महुल भाई जैसे लोग शामिल है क्या है आप आपका परिवार है की नहीं है, इस देश के प्रधानमंती होने के नातिया आप एक व्रिहद परिवार के मुकिया है, मुकिया आखों पर पट्टी और मुपर दही जमा के बैठा रहता है, और आप परिवार की बात करते हैं, शर्मानी चाहिए आपको, और ये सब मुद्दों से भटकाने के प्रयास है, मुद्दा इस देश में बेरोजगारी है, मुद्दा इस देश में महंगाई है, मुद्दा इस देश में बढ़ती हुई गरीबी है, बढ़ती हुई आर्थी का समानता की खाई है, मुद्दा पेपर लीक है, मुद्दा बेरोजगारों का जो गर्त में जाता हुआ वो है, साब मुद्दों से भटकाएंगे, इनसे पूछो पूरा तो बचाएंगे पस्चिम, पूछो उत्तर तो बताएंगे दक्खिन, यह असलियत है, और कोई सवाल जी पूछिए, एक बयान दिया है, जिसको लेकर बीजेपी बोल रही है, राहु पूके मर जाते हैं, यह पी-म की नीती है, जिसको लेकर बीजेपी बोल रही है कि बार बार सनातन धर्म का अपमान जो है, राहुल गादी करते हैं, यह बीजेपी की बेवकूफी की वक्तव्यों का मैं यहां से जबाब दोंगी इस मंच से, इस मंच का थोड़ा आदर करिय आप लो, जो भुखमरी से लोग मर रहे हैं, जो नौ करोर से जादा बच्चे को पोशित हैं, वो किस के बच्चे हैं, भारत माता कही बच्चे हैं ना, उसके बारे में क्या बोलेगी बीजेपी, जिन सारे नामों को मैंने अभी आपको गिनाया, यह बेरोजगार बच्चे नहीं कहूं वियापा, आपके राज में किसान मजबूर है, मजदूर मजबूर है, बेरोजगार युवा मजबूर है, औरते मजबूर है, किस तरह की बाते यह लोग करते हैं, मुझे कभी-कभी लगता है दे अस्किजोफ्रेनिक, मुझे कभी-कभी लगता है कि इनको और कोई सवाल प्रधान मंत्री मोधी ने बधाई दी है दोजर चॉवी से पहले इस मामले को कैसे देखती है क्योंकि चाइनीज प्रीमियर को आज तक उन्होंने बधाई नहीं दिये और पाकिस्तान और चाइना से मोधी जी का बड़ा लगाओ है भाई आपको इसमे इतना भगवान जाने क्या खाने, नवाज शरीफ के ही तो घर गए थे, आप भूल गए क्या, किसी को पता ही नहीं था कैबिनेट में, मुझे याद है 25 दिसंबर या 24 दिसंबर का दिन था, एक उनी के मंतरी के हाँ बोर्ष था, मैं तब पत्रकार होती थी, वहाँ पर वित्मंतरी अरुण जेटली जी बैठे हुए थे, भगवान उनकी आत्मा को शांती दे, हम लोगों ने पूछा, आपको पता है, उन्हें का मुझे तो नहीं पता है, और वहाँ लपके हुए पाकिस्तान चले जाते हैं, पाकिस्तान के ISI को पहली बार इस देश की सरजमी पर बुलाने की हिमाकत नरेंद्र मोधी जी ने करी पठान कोट में, पाकिस्तान से उनका बड़ा गहरा संबंद है भाई, बहुत मानते हैं पाकिस्तान को वो, 18-18 बार जब चाइना जाते हैं, या 30-30 बार जब शी जिन पिंग से मिलते हैं, आप गए हैं किसी अपने दोस्त को लेकर महा कहता है, 19-19 लेवल की कोर कमांडर की टॉक में, चाइना का पियले क्या कहता है, आपका प्रधान मंतरी कहता है, कोई घुसा हुआ नहीं है, हमारे 20 जाबाजों की शहादत होगी, बड़ा प्रगार संबंद है, बड़ा गहरा संबंद है, बहुत दोस्ती है, बहुत प्रेम ह हैं, आप लोग नाहक भोले हैं, आप लोग समझ नहीं पाते, इस अमर प्रेम कथा को, बड़ी अमर प्रेम कथा है, चीन से एक हाथ पर, पाकिस्तान से दूसरे हाथ पर, और भी कोई सवाल, धर्निवाद, झाल, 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